हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल स्वात सर्वो परी आज मैं आपके साथ टमैटो सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ सर्दियों का मौसम में और इस मौसम में सूप जादा पिया जाता है और टमैटो सूप बहुत सारे लोगों का फेवरेट रहता है टमैटो सूप के साथ आज हम क्रिस्पी क्रंची गार्लिक ब्रेट भी बनाएंगे तो वीडियो के साथ लास तक बने रहीएगा टमैटो सूप बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आठ मीडियम साइज टमाटर लियें आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे और लाल होने चाहिए इन सभी टमाटरों को धोकर इस तरह से रफली चॉप कर लीजे बड़े-बड़े पीसिस में बहुत फाइन चॉपिंग की जरुवत नहीं है सूप में क्यूंकि इन सब को हम बॉइल ही करेंगे तो आईए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए गैस पर कढ़ाई रखिए और उसमें थोड़ा सा बटर डाल दीजे और जैसे ही यह बटर मेल्ट हो जाए फ्लेम को लो कर दीजे और उसमें एक तेजपत आधा चम्मट जीरा और तीन से चार लॉंग और चार से पांच जैसे ही काली मिर्च डाल दीजे इसको थोड़ा स्टर करिए और जैसे ही जीरा स्प्लटर करने लग जाए तो उसके और उसके बाद साथ में दो चम्मच कटा हुआ बारी कटा हुआ लसन उसको थोड़ा हिला दीजे और उसके बाद इसमें डेड़ चम्मच कटी हुई अधरक डाल ली हैं चीजों को बहुत जादा पकाना नहीं इसलिए एक स्लाइट स्टर देके बस अब इसमें हम पटे हु अब इन सभी चीजों को मिला लीजिए सभी चीजों को मिलाते हुए गैस का फ्लेम लो मीडियम रखना है यहां पर क्यूंकि यहां पर हम सिरफ हमको टमाटर को गलाना है अब टमाटर सूप को एक अच्छा सा रेड कलर देने के लिए उसमें आधा बीटरूट डाल दीजे और आधा चममच नमक बीटरूट आधा ही डालना है आप देख सकते हैं मैंने सिरफ दो पीस बीटरूट के अड़ करें इसमें इसके बाद हम लो मीडियम फ्लेम पे इसको 7-8 मिनट के लिए ढग देंगे पाकी टमाटर गल जएं आप देख सकते हैं 7-8 मिनट हो गए और इ जब तक हमारा टमाटर ठंडा हो रहा है तब तक आये गार्लिक ब्रेड के लिए हम बटर त्यार कर लेते हैं यहां पर मैंने दो से तीन चमच जैसा बटर लिया है उसको अच्छे से बीट कर लेना है वो रूम टेंपरेचर पे होना चाहिए बटर फिर इसमें थोड़ा सा मारी कटा हुआ लस्टन एड़ कर दीजिए और थोड़ा हरा धनिया उसको अच्छा कलर देने के लिए साथ में थोड़े से ओरीग्यनो और चिली फ्लेक्स एड़ कर दीजिए इस तरह से हम सभी चीजों को मिक्स कर देंगे और लीजिए हमारा गार्ल अलग हटा दीजे ये देखिए बीटूट भी डला हुआ है और इस सारे मिक्सचर को मिक्सर जार में ट्रांसपर कर दीजे इस सब को हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे ताकि एक स्मूध पेस्ट बन जाए ये देखिए कितना अच्छा रेड कलर का स्मूध पेस्ट बनके रेडी है तो ये हमारी टोमेटो फ्यूरी बनके रेडी है सूप को एक स्मूध और अच्छा टेक्स्चर देने के लिए हम इसको पेस्ट को छान लेंगे एक स्ट्रेइनर से तो नीचे एक बरतन रख दीजिए और उपर एक ऐसे जाली रखके इस पूरे सूप को छान लिजिए ये जो जार में जो टमैटो था उसको भी मैंने पानी डा के थोड़ा निकाल दिया है और इस तरह से चम्मच से ही लाते हुए हम इस पूरी टमैटो के पेस्ट को छान लेंगे और ये जो चन्नी के ऊपर जो निकला है मेटीरियल उसको आप डिस्कार्ट कर दीजिए और ये जो पेस्ट आपका है इसको खढ़ाई में उसी कढ़ाई में एड कर दीजिए और साथ ही इसको थोड़ा पतला करने के लिए इसमें तीन कटोरी पानी एड कर दीजिए मैं सूप में थोड़ा सा कॉनफलोर यूज़ कर रही हूँ अगर आपको कॉनफलोर नहीं यूज़ करना तो पर आप पानी की क्वांटिटी कम रख सकते हैं यहां पर मैंने एक चम्मच लिया और उसमें थोड़ा पानी डालते हुए लंप फ्री स्लली तियार करने हैं इसमें लंप नहीं होने चाहिए बिल्कुल भी इसे स्मूप में एक अच्छा स्मूथ टेक्स्चर आएगा पर यह बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते कॉन फ्लोर तो आप वैसे भी बना सकते हैं तो पानी थोड़ा कम डालिए बस अब इस स्टेज पर जब एक अच्छा बॉयल हो गया है तो फ्लेम को बिल्कुल लो करके और इस लरी को टमैटो सूप में करतीजे और इसको डालते वे पंटे ने उसको हिलाते रहना है अब हम इस सूप को हाई मीडियम फ्लेम पर जब तक इसके रिक्वाइड कंसिस्टेंसी नहीं आती तब तक पकने देंगे और जब तक हमारा सूप पक रहा है तब तक आये गार्लिक ब्रेड की भी तियारी कर क्योंकि गरम-गरम सूप के साथ गरम-गरम गार्लिक ब्रेड अच्छी लगेगी तो इन दा मीन टाइम आप दो ब्रेड स्लाइस लीजिए और जो हमने बटर तयार गिया था उसको इवनली स्प्रेड कर दीजिए खलके गरम तवे के उपर इस तरह से उसको ब्रेड को प्लेस कर दीजिए और उसके बाद उसकी बैक साइड पर भी थोड़ा बटर लगाके अब उसकी साइड फ्लिप कर दीजिए अब बिल्कुल लो फ्लेम पर आप इसको थोड़ी देर पकते दीजिए जब तक यह नीचे से भी क्रिस्पी ना हो जाए और लाइट ब्राउन कलर की हो जाएगी लो मीडियम फ्लेम पर आप इसको पकाएंगे तो यह बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनेगी यह देख सकते हैं आप कितना अच्छा टेक्श्यर आया इसका और इधर हमारा सूप भी पत चुका है इस स्टेज पर हम सूप में वन फोर्थ टीस पी काली मिर्च का पाउडर एड़ करेंगे और आधा चम्मच काला नमक एड़ करेंगे अब गैस की फ्लेम बन कर दीजे और देखिए सूप की एकदम परफेट कंसिस्टेंसी आ गई है तो लीजिए हमारा गर्मा गरम सूप बनके रेड़ी है विद क्रिस्पी और क्रंची गार्लिक बेड़ इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा मैंने क्रीम डाली है और थोड़े से ब्रेड क्रंच डाली है आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पास में लगा बेल आइकन जरूर दबा दीजेगा ताकि सभी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें